हाई, आप सोचे होंगे कि मेरे हाथ में एक ग्लास क्यों है, मुझे प्यास नहीं लगी, आज इन ग्लासेज की मदद से मैं आपको प्लेस वैल्यू कैसे बच्चे खेल-खेल में सीख सकते हैं, ये बता, आएए देखते हैं मेरे पास अभी दो ग्लासेज हैं, जैसा कि आप इस पहले ग्लास में देख रहे हैं, मैंने कुछ अंक लिखे हैं, शुन्य से लेकर एक, दो, ती, चार, पान, छे, साथ, आठ और नो तक, शुन्य से लेकर नो तक के अंक हमने इस ग्लास में लिखे हैं, इसके आगे 10 नहीं है 10 के लिए हमारे पास यह अगला गलास है इसमें हमने 0,0,10,20,30,40,50 इस प्रकार से 90 तक के संख्याओं को इस गलास में लिखा है इसी प्रकार से सैंकडा के लिए हमारे पास यह गलास है जिसमें हमने 100,200,300,400 करके इस प्रकार से बाखी गलास है यहां लिखा है और इसी प्रकार से हमारे पास यह हजार का ग्लास है, दस हजार का भी ग्लास है और लाग का भी ग्लास है, यदि हम चाहें तो अवशक्ता उनसार इसे और आगे तर बढ़ा सकते हैं, आए देखें कि कैसे इस छोटी सी टीचिंग एट से हम कई प्रकार के खेल सकते हैं, सबसे पहले, टीचर अपने विद्यार्थियों को कोई भी संख्या बनाने को देगा, तो विद्यार्थी इस ग्लास को घुमा घुमा कर परतेख फ्लेस वैली को घुमा घुमा कर संख्या बना सकते हैं, जैसे माल लीजिए कि मैंने एक संख्या बनानी है, पांच ह 5490 उसके लिए इकाई स्थान पर दो, दाहाई स्थान पर नौ, सैंकडा स्थान पर है चार, और हजार वाले स्थान पर आएगा पांच, तो इस प्रकार से हमने ग्लासिस को कुमा कर संख्या बनाई है 5490, इस प्रकार से बहुत कम समय में बच्चे इन ग्लासिस को अलग अलग प्रकार जो भी संख्या अध्यापक वर्होंने दी जाएगी उसे बना सकते हैं यह है एक टॉपिक जो हम इस ग्लासिसस से कर सकते हैं इसके बाद यदि इसी प्रकार से सभी बच्चों से एक-एक संख्या बनवाई चाहे तो बच्चे उन बच्चों से फिर हम यह भी इसी और चोटी के हिसाब से मैंने सबसे बड़ी संत्या सबसे चोटी संक्या आरोही क्रम अब रोही क्रम इस प्रकार से बहुत सारे टौपिक यह लासी कि तो देखा आपने यह बहुत ही मामूली सी चोटी सी टीचिंग एड है और इसके मदद से गणित के बहुत सारे कंसेप्ट अम बच्चे को खेल-खेल में सिखा सकते हैं